जै माई की में इस राशी के जात को वर्ष 2021 की अगरिम शुब कामनाओं के साथ मैं हूँ हनुमान मिस्रा आपका अपना जोस्त्री वा अंक सास्त्री हम लाए हैं आपके लिए वर्ष 2021 का राशी फल इस राशी फल में हम आपके जीवन के मुख्य पहलों से जुड़ी छोटी बड़ी अनेक भविश्यवानियां लेकर आए हैं इन भविश्यवानियों के मदद से आप जान पाएंगे कि इस साल आपका स्वास्थ आपकी शिक्षा आपका करियर कैसा रहने वाला है और साथी आप जान पाएंगे कि यह साल आपके आर्थिक मामलों वा निजी जीवन के लिए कैसा रहेगा इतना ही नहीं, आपके लिए हम सरल से सरल उपाय भी बता रहे हैं, जिनें आप कठिनाईयों वा परेशानियों से मुक्ति के लिए प्रयोग में ला सकेंगे, आपको बता दें कि यह राशी फल लगन पर आधारित है, आपके दसाओं के अनुसार परिणामों में कुछ अंतर ह हो सकता है, दसाओं आधि के बारे में कुंडली दिखानी हो, तो एक बहुत ही छोटी सी फीज जमा करके आप हमसे परामर्श ले सकते हैं, तो आइए अब बिना देर किये, शुरू करते हैं और सबसे पहले चर्चा करते हैं आपके स्वास्थ की, में सरासी वालों सामाने तर पर आपका स्वास्थ 2021 में अच्छा रहेगा, कोई बड़ी परिशानी नजर नहीं आ रही है, हलाकि आपका द्वादसेश ब्रहश्पती साल की सुरुवात में नीच का रहेगा, अर्थात जनवरी, फरवरी, मार्च तथा 14 सितंबर से 20 नवंबर की अवधि में कुछ हद तक अनिद्रा की सिकायते रह सकती हैं, साथी मुकि स्थान पर राहू की इस्थिती को देखते हुए आपका खान-पान सयमित रहे, इस बात की सलाह भी मैं आपको देना चाहूँगा, खान-पान सयमित ना रहने की इस्थिती में पेट से सम्मंदित कुछ परिशानियां रह सकती हैं, साथ ही गुदा या रक्त से संबंदित कुछ परिशानिया जिने पहले से हैं उन्हें विशेश तोर पर सजग रहने की जरूरत रहेगी अर्थात यदि पहले से कोई समस्या नहीं है तो सामाने तोर पर यह साल स्वास्त के लिए अच्छा रहेगा आये अब जान लिया जाए कि साल 2021 मेसरासी वाले लोगों की शिख्षा के लिए कैसा रहने वाला है मेसरासी वालों सामाने तोर पर यह साल आपकी शिख्षा के लिए अच्छे परिणाम देता हुआ परतीथ हो रहा है साल के सुरुवाती महीनों अर्थात जनवरी, फरवरी, मार्च तथा सितंबर महीने के दूसरे भाग से लेकर 21 नवंबर तक ब्रहस्पती आपके चतुर्त भाव पर दृष्ट डालेगा फलस्वरूप आपको उच्छी सिक्षा में अच्छा लाब मिल सकता है इसके अलावा साल के अन्य महीनों में ब्रहस्पती आपके पंचम भाव पर प्रवावी रहगा या भी सिक्षा संबंधी मामलों में खासकर बवब्धिक मामलों में अनकूल परणाम देता हुआ प्रतीत हो रहा है यानि हम कह सकते हैं कि सामाने तोर पर साल 2021 में सरासी वाले लोगों के सिक्षा संबंधी मामलों के अनकूल परणाम देता हुआ प्रतीत हो रहा है आईए अब जान लिया जाए कि साल 2021 में सरासी वाले लोगों के कारिशेतर के लिए कैसा रहने वाला है सामाने तोर पर देखा जाये तो आपकी कुंडली का दसम भाव का स्वामी दसम भाव पर ही गोचर करेगा अता आपको कारी छेतर में अच्छे परणाम मिलने चाहिए खाला कि सनी को मेहनत कस ग्रह माना गया है अता काम की अधिक्ता या वर्क प्रेशर अधिक रह सकता है लेकिन सामाने तोर पर कारी छेतर से अच्छी उपलबधियां मिलनी चाहिए हाला कि दसम भाव में ब्रेश्पती का गोचर सामाने तोर पर ठीक ठाक माना गया है क्योंकि ब्रेश्पती नीच का रहेगा ऐसे में वरिष्ठों से आपके संबंद अच्छे बने रहें इस बात का प्रयत्म करते रहना होगा साथी किसी भी तरीके का आरोप प्रत्यारोप आप पर न लगने पाए इस बात की कोशिश भी पूरी समझदारी के साथ आपको करने होगी यदि आपने ऐसा किया तो यह साल आपको पदोनति आदि का तोहफा भी दे सकता है हाँ एक विशेश बात हमारी कोशिश भी रहेगी कि आपके करियर के लिए हम एक अलग से विशेश राशी फल तैयार करें जिसमें खास तोर पर केबल और केवल आपके करियर पर ही विस्तार से चर्चा की गई हो इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजी जिससे वह वीडियो वीडियो का अपडेट आपको तुरंत मिल सके आई अब बात कर ली जाए साल 2021 आपकी आमदनी और आर्थ व्यवस्था के लिए कैसा रहने वाला है इस बात की इस वर्ष 6 अप्रेल से 14 सितंबर तथा 21 नमंबर के बाद ब्रेश्पती का गोचर सामानेता आपके लाब भाव पर रहेगा हलसरूप आपकी आमदनी में बढ़ोत्री के योग बनेंगे स्वाभाविक है जब आमदनी अच्छी होगी तो आर्थ व्यवस्था में भी सुधार होगा यानि साल के सुरुआती महीने आर्थिक मामलों के लिए थोड़े से कमजोर रह सकते हैं हलकि इस समय आपकी महनत अच्छी रहेगी तो उसके परणाम तो आपको मिलेंगे ही मिलेंगे वही अप्रेल से सितम्बर के बीच अच्छी आमदनी के चलते आर्थिक सुधार होगे तो वहीं सितंबर से नवंबर के बीच छोटे मोटे आर्थिक उतार चड़ाओ देखने को मिल सकते हैं इसके बाद इस्थितियां अच्छी हो जानी चाहिए अर्थात सामाने तोर पर साल आर्थिक मामलों के लिए अच्छा रह सकता है उन्हां बता देते हैं कि हमारी कोशिश रहेगी कि हम आपकी राशी के लिए केबल और केबल आर्थिक मामलों पर एक वीडियो बनाए जिसमें विस्तार से आपके आर्थिक पक्ष की चर्चा की गई हो इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा जिससे जब भी वाव वीडियो आए आपको तुरंत उसकी जानकारी मिल जाए आईए अब आपके पारिवारिक और निजी मामलों की चर्चा कर लेते हैं मेंसरासिवालों सनी की चोथे और सप्तम भाव पर द्रिष्टी तथा दूसरे भाव पर राहु के प्रभाव को देखते हुए पारिवारिक और निजी मामलों में कुछ परिशानियां आने का संकेत मिल दा है हलाकि यह परिशानी आपको जादा परिशान शायद ना करें क्योंकि साल की सुरवात में अर्थात जनवरी फरवरी और मार्श के महीनों में ब्रहस्पती का गोचर आपके दसम में होगा परणाम सरूब ब्रहस्पती आपके दूसरे और चौथे भाव को देखते हुए आपकी घरेलू समस्याओं तथा पारिवारिक समस्याओं को सुलजाने का प्रयत्म करेंगे वहीं 6 अप्रैल से 14 सितंबर तथा 21 नमंबर के बाद ब्रहस्पती का गोचर आपके लाब भाव में होगा जिससे वह आपके प्रेम संबंध, संतान संबंधी मामलो तथा निजी जीवन में अनुकूलता देने का प्रयत्म करेंगे जिससे आपको तुरंत उसका नोटिफिकेशन मिल सकी और आपसे वह वीडियो मिस ना हो जाए आए अब उपायों की चर्चा कर लिजाए जिससे की परेशानियां होने की स्थिति में आप उन पर नियंत्रण प्राप्त कर सकी उपाय की रूप में आपको सूरियोदय से पूर्व उठना है इसनान ध्यान इत्यादी से निवरित्त होकर सूरियोगवान को जल चड़ाना है या था संभव प्रति दिन मंदिर जाने का प्रहत्म करें तथा समय समय पर मौका निकाल कर कम से कम दस नेत्रहीनों को भोजन कर तो उम्मीद है आपको इस राशी फल के माध्यम से अपने साल को प्लान करने में मदद मिलेगी और आप बेहतर करेंगे आप सभी को साल 2021 की अग्रिम शुक्कामना है भगवती सब का कल्यान करें जैमाई धर्म और संस्किति से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें धर्म.tv और लेटेस्ट अपडेच के लिए बेल की आइकन पर क्लिक करें करेंगे जैमाई